गुड मॉर्निंग छात्रों मैं दीपक सिंग बेवसाइक आपका और परियावराण मैं आपको पढ़ाता हुँ परियावराण गामिल विकास और साथ ही साथ आपका उद्यम का विकास तो उद्योग भी लगाने चाहिए उद्योग में प्रदूसर्ण नींतर गोल्ड का आप फतुल्लापूर फैक्टरी का जिसका मैं आपको अक्सर बताता था कि इसकी जो राख है राइस हस्क जिसको बोला जाए तो बिजली बनाने के लिए हम इसका प्रियोक करते हैं और दीपक सिंग आरेच्छे पे आपको इसका वीडियो भी बहुत मिल जाएगा रेच्छे और जो है बहुत से तो आप दीपक सिंगारेच्छे पे भी देख सकते हैं तो अब इसका वीरूद आप हो रहा है अब लोगों में सांस की बिमारी हो रही है फसल बरबाद हो रही है सोचिए 2009 से ये राख जब चिमनी से आप बाइपास करके इसको उड़ा देंगे तो ये शरी में लोगों को पता नहीं चल पाता है लेकिन वहाँ जो नजदीक के लोग है उनका जरूर प्रावलम होती है और जो उसमें काम कर रहे थे 2009 में तो कोई मास्क होगा रहा का तो सिस्टम थाई नहीं आज तो यहां लोग मास्क लगाए हुए है तो 2009 से सोचिए मास्क थाई न दान की भूसी इसमें बेसिकली होता क्या है कि इसके अंदर 32 किलो कलोरी उरजा होती है उस उरजा को यह निकाल के हीट एनरजी से पानी को गरम करके और भाब बनाके टर्वाइन चलाके 11 किलो वोल्ड पैदा कर लिया था इसको मैंने आपको समझाया भी है आर इच्छे करक आप देखेंगे वीडियो में तो यह प्राब्लम आनी थी आज नहीं कल आनी थी यह सुरू से वीडियो से भी और कुछ परस्नली भी लोगों से मैं कहता रहा है कई लोग मेरे पास आए कि छत पे सरी कला कला क्या है थोड़ाई है मैंने उसमें वीडियो मेरे आंगन में भी है और जबकि मेरी दूरी आठ किलोमीटर है तो ऐसा जो है धीरे धीरे यह इसकी साइज भी आप जानने 26 माई क्रान है और पहले गूगल पर इस पर बहुत ज्यादा नालेज नहीं थी लेकिन अब आप अगर आरेचे डाल दें सिर्फ आरेच ए तो आपको राइसास का गू पर यह जलाई गई है तो चारसो पचासी डिगरी पर जो जलती है राक जो है वो सिल्कान आकसाइट के रूप में परवर्तित हो जाती करीब 96% जिससे हम सिल्कान निकाल भी नहीं सकते अगर यही राक जो है आपकी 700 डिगरी के आसपात 700-800 मैस पर पत्र करीब 2009 से देख रह है ती कि अगर 700-800 से उपर अगर यह जले तो इससे सिल्कान निकालके आप सोलर परनल बना सकते हैं नो डाउट सही बात है लेकिन यहां 485 पर ही निकालके और प्रबंत तंत्र ने इसका कोई भी मतलब इस पर आर एंडी डिपार्टिमेंट हम तो कह रहा है कि आप किसी भी जाएए छोटी या बड़ी तो उसका एक आर एंडी डिपार्टमेंट होता है रिसर्च और डिप्लेम्ट डिपार्टमेंट चाहे वह उसकी मार्केटिंग के संबंदित हो या फिर उसके अपसिस्ट से संबंदित हो इस फैक्ट्री के अंदर आप जाएंगे तो आप देख और इस तरह का फिर ये राजकुमार जी आपको 2009 में नहीं लगा 10 11 12 13 14 15 16 17 18 रॉयास्ते पर ही पड़ी रहती थी और हम लोग देखते थे और बाच्छी तरह से जानते थे और सोचते थे कि कोई ना कोई इसमें विद्वान आदमी कोई इंजिनियर खड़ा होगा लेकिन उनके पास करीब 50 लेटर होंगे जो DM साफ से लेके, HDM साफ से लेके परदूसरणी अंतरव बोड से, कंट्रोल से, IGT से लेके जहां तक हो सकता है सारे लेटरस उनके पास होंगे और उन्होंने दिये भी है लेकिन इस पर कोई action हुआ नहीं और मुझे जहां तक लगता है होगा भी नहीं और क्योंकि 2009 और 2020 में करीब हमको लगता है कि अच्छा खासा अंतर है जब इतने साल तक नहीं कुछ हुआ कुछ नहीं विगाड़ पाया आदमी तो अब क्या विगाड़ाया गाजीपूर और गाजीपूर में अगर उतना रहता तो जरूर कुछ ना कुछ हुआ होता ज्याद हुआ है कि आदमी इसका कहीं कोई कुछ बोल नहीं सकता आर एंडी का सुझाओ भी दिया गया लेकिन कोई भी मतलब एक ताना शाही हो जाता है ना आदमी तो वैसा मतलब कभी बुला के पूछना भी नहीं कि हा भाई चलो तुम्हारी बुराही कर रहा हो तो क्यों कर रहा ह मालिक की कर्मचारी की और मशिन्री की मैं में खुद इंजीनियर हूँ हो तो मैं इनकी बुराही कभी नहीं कर सकता हाँ अब अपिर आप निकालेंगे ठेकेंगे किसी के दर वाजे पे तो मैं उसस्वांध पिराही करूंगा और उसमें नो डाउट कि Bernie माइकराम का जो है आर इच्छे आप जो समझ रहा है ना ये जिसकी नाक में घुसा होगा ये फतुल्लपुर के हर आत्मी के फेपड़े के अंदर मिल जाएगा और हर पौधे जो मर गया है उनमें मिल जाएगा और जमीन में मिल जाएगा जल जमीन जंगल जलवायो के एक पाड़े पार्क में यादर जी आप मेरी बात सुन रहा होंगे और मुझे कोई डर नहीं है जिस दिन मेरा मूट संका तो मैं तो आक एंसन पर सीधे बैठ जाओंगा क्योंकि ये प्रदूर्शन आज का नहीं है ये करोना का बाप है और इसके अंदर जो लोग हैं अपनी ज बढ़ा रहे हैं इसे बढ़ियां कि आदमी दस बिस्ता जवीन पर दान वहां के खाया और अपना रहा है वह ज्यादा अच्छा है तो मैं ज्यादा नहीं कहना चाहता और चोटी-चोटी राइस मिलें भी देखिए 200 ने पर आवर अगर आप हीम लगा लेंगे तो जो छोट सब्सक्राइब अपना काम कर रहा है उनका क्या होगा कई चीजें सोचनी चाहिए देखनी चाहिए वैसे मुझे तो डावड होता है कि इतनी गाजीपूर तो एक एग्रो सिटी थी इतनी बड़ी फैक्टरी का यहां पर लोकेट होना इसका लोकेशन पर ही मुझे शंका होत मैं भी आपके साथ रहा हूं कभी बाव उदय सिंग के साथ मैंने सुरुआद भी की है इस चत्री महासबा की अजै सिंग, खड़वा, यूसरफ, बनिहारी और यह भी हमारे दोस्त रहे हैं तो चत्री महासबा से हम भी जूड़े हूए हैं सर और कोई भी महासबा हो चत्री इसका निदान करें माई यह नहीं खाता कि इंडिस्ट्री को में इसका निदान करें आर एंडी का निदान करें मालिकों से पूछें कि 10-20 साल से आप लोगों ने कोसिस क्यों ने किया और कोसिस भी किया तो क्या किया और किस तरह से समझा इसको वाकिन में लकड़ी जल कोईला इसके अंदर तो भी राक ही है यह तो अभी वह अगरबती वाली आपकी राक नहीं हुई जो अगरबती से जलके वह एस तरह से होती तो कुछ मतलव होता नेख़ा नहीं त mistaken इंतर्म वीडियो वगरा कर लेता हूं अपने तरफ से अरेंडी कर रहा हूं वह फैक्टरी के पक्ष में ही है मैं उनका विरोध नहीं कर रहा कि विरोध करने के लिए मैं उपर जाके मुकदमा लगा दूँ कि नहीं साविस्ट्रे करो इसको और यह गाउं पूरा मर रहा है र उसी चीजे में 2009 से गूगल से पूछना सुरू किया था अब तो गूगल लक्स पर भी और आरेचे पर भी बड़ा अच्छा अच्छा फेश्ट्रूप सब देता है तो आप लोग भी अपना कुछ कोसिस करिए और इसका हल शत्री महासबा अगर मिले बातचीत करेगा तो ज करेगा